Good evening to everyone. <clears throat> आज का हमारा जो क्लास है वो PRASHARI नाड़ी के ऊपर है, जिसे VEDIC NADI भी कहा जाता है। बेसिकली ऐसा कोई कोर्स होता नहीं है, ये मेरी खुद की रिसर्च डेवलप करके मैंने ये चीज निकाली है। कोई भी नहीं पढ़ाता इंडिया में इस चीज को, क्योंकि बीएनएन नाड़ी होता है, पराशर नाड़ी होता नहीं। लेकिन मैंने एक रिसर्च करके पाया कि नहीं, इसको ट्विस्ट करके ऐसे कर सकते हैं। तो ये इतना बेहतरीन है कोर्स जिसका कोई हिसाब नहीं। इसमें सबसे अच्छी अनाउंसमेंट ये कर रहा हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट वाली बात है। जो भी इस कोर्स में एनरोल करेगा सभी के चार्ट्स लिए जाएंगे। सबसे अच्छी बात है, सबके चार्ट्स लिए जाएंगे। ऐसा कोई होता नहीं है, ये मेरी अपनी रिसर्च का है, इसको मैं रिवील नहीं करता बाहर। सिर्फ छोटे से कुछ एक पॉइंट मैं बताता हूँ डेमो के अंदर, बट बेसिकली तो मैं सारी चीजें क्लास के अंदर बताता हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, सबके चार्ट एनालाइज होंगे, those who enrol this course. तो आपका तो सबसे बढ़िया पॉइंट ये हो गया कि जी हमारे तो चार्ट ही फ्री में एनालाइज हो गया। अब देखिए कोर्स में क्या होगा। देखिए कारक होते हैं इसके अंदर ना, भृगुनंदी नाड़ी में क्या होता है, कारक होते हैं, ग्रह के कारक। इसके अंदर फंक्शनल कारक लिए जाएंगे, बस ये डिफरेंस है। भृगुनंदी नाड़ी में ग्रह के कारक तत्व को लेकर हम आगे चलते हैं, इसमें फंक्शनल ग्रह के लिए जाएंगे, इंपॉर्टेंट रूट्स बताए जाएंगे। ट्रांजिट ऑफ सैटर्न प्लेनेट है, जुपिटर है, राहु केतु है, इन सबका क्या एनालाइज होता है लाइफ में, किस तरीके से होता है, वो सारा सिखाया जाएगा आपको। फिर आपको एक पीडीएफ बुकलेट वगैरह मैं आपको दूंगा, पूरी की पूरी बुकलेट आपको हैंड ओवर हो जाएगी। हर राशि के बारे में क्या डिटेल है, क्या उसका मीनिंग है राशि का। जब कोई प्लेनेट राशि में बैठता है तो मीनिंग बदल जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोग इसको लेकर के चलेंगे और समझाने का प्रयास करूंगा। ट्रांजिट के अंदर सबसे बड़ी गलती क्या हो रही है आजकल, मैं समझाना चाहूंगा सबको। सब कहते हैं शनि यहाँ आ गया तो ऐसे होगा, शनि वहां आ गया तो ऐसे हो गया। भैया मुझे एक बात बताओ, रेवड़ी बट रही है, मैं किसी की निंदा नहीं कर रहा हूं, सब ब्रह्म ज्ञानी, मैं मूर्खानंद। सबसे पहले तो मैं ये कहता हूं, मैं बुद्धू राम हूं। आप किसी के घर में जाएंगे तो आप मेहमान हैं। शनि तब चौधराट दिखाएगा जब वो अपनी राशि में, इस समय वो कुंभ राशि में है, जब वो मीन राशि में जाएगा वो दूसरे की राशि में जा रहा है। ये डिफरेंस याद रखिएगा, ये मालूम ही नहीं है, ये ध्यान ही नहीं दे रहे। आप अगर किसी के यहां जा रहे हैं तो उसके अनुसार चलना है।
आप अपने अनुसार नहीं चल सकते। आप अपने घर में सुबह दस बजे उठो, लेकिन जब आप किसी के यहाँ रहने जाओगे तो सुबह वहां उनके यहाँ नौ बजे नाश्ता खा के सब जाना होता है, तो आपको तो आठ बजे उठना है। तो शनि जब मीन राशि में जाएंगे तो वो जुपिटर के अकॉर्डिंग चलेंगे। ये डिफरेंस समझ के रखिए ट्रांजिट के अंदर। इसमें मैं बहुत अच्छे से कराऊंगा। पहला पॉइंट मैंने बताया आपको कि यहाँ पर जो भी जैसे मेष लगन है तो मेष लगन के फंक्शनल प्लैनेट्स कौन से हैं, नॉन फंक्शनल प्लैनेट्स कौन से हैं, उन कारक तत्वों को लेकर के कुंडली एनालाइज होता है इसमें। फिर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप सिखाता जा रहा हूं, थोड़ा सा आप समझने का प्रयास करिए, कुछ एक पॉइंट्स मैं बताऊंगा क्योंकि ये सेल्फ डेवलप किया हुआ एक कोर्स है जिसे मैं रिवील नहीं करना चाहता कभी भी बाहर। मैं उनको पूरी तरह सिखाता हूं जो लोग ज्वाइन करते हैं और सबके चार्ट लेके सिखाता हूं। सैटर्न जहां पे भी आएगा, आप इसे कहीं पे भी लगा सकते हैं फार्मूला, बात है आपको ट्विस्ट करना आना चाहिए, ट्विस्टिंग आनी चाहिए। ट्विस्टिंग राहु ही दे सकता और कोई प्लेनेट नहीं दे सकता ट्विस्टिंग एस्ट्रोलॉजी में। और एक अच्छा बताता हूं, जिसकी एस्ट्रोलॉजी बहुत अच्छी होती चली जाएगी, राहु क्या रेमेडी है वो। एस्ट्रोलॉजी में आप सुधार करते जाएंगे तो राहु का सुधार हो गया आपके चार्ट में। Saturn means changes, number one. Number two, Jupiter means positive events होते हैं, क्योंकि Jupiter is being called blessing, positive events होते हैं। नंबर तीन, राहु जहां पे भी जाएगा, राहु को आप साधारण भाषा में समझ लीजिए विष है, पॉइजन है, ठीक है, तो जहां पे भी जाएगा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, नेगेटिव इवेंट्स होंगे। क्लियर है? अच्छा, नेगेटिव इवेंट में देखना आपके अगर किसी के भी थर्ड हाउस में अगर राहु आए, थर्ड हाउस में राहु आए, तो आप चेक करिए क्या आपके मोबाइल की स्क्रीन गार्ड टूटी या आपके मोबाइल की रिपेयर हुई या नया खरीदा आपने। Similarly you have to see your laptop whether you got any virus in your laptop, क्या आया या क्या, क्योंकि थर्ड बाबा रिप्रेजेंट द कम्युनिकेशन, तो कम्युनिकेशन के अंदर कहीं ना कहीं राहु ने एफ्लिक्शन दिया ही दिया होगा। क्लियर है? आगे चलते हैं, एक सेकंड मैं चार्ट ले लेता हूं, चार्ट लेके आपको समझाने का प्रयास करता हूं। ओहो, वो मैंने लिया नहीं, चार्ट को खोला नहीं, वो बंद कर दिया क्या चार्ट? देखिए चार्ट में ऐसे ले लेते हैं।
अब क्या होता है, मान लीजिए किसी का मिथुन लगन है और जुपिटर के दो साइन यहाँ आएंगे, सेवन ये हुआ, वीनस मान लीजिए जुपिटर के साइन में चला गया और जुपिटर वीनस के साइन में चला गया। ऐसे लोग दिव्य आत्माएं होती हैं, इतनी दिव्य आत्माएं होती हैं, इनको सीखने की जरूरत नहीं है, इशारा ही काफी होता है। कोई हिंट मिल जाए तो ये प्रोग्रेस कर जाएंगे। हमेशा याद रखिए, जिसका भी जुपिटर और वीनस का चेंज होगा वो इंसान बड़ी जल्दी जो है चीज सीखता है, इतनी फास्ट जिसका कोई हिसाब नहीं। ठीक है, मैं अब अगले पॉइंट के ऊपर आ रहा हूं और आपको बता रहा हूं, उसको इशारा काफी है। एक मिनट, मेरे को समझ नहीं आ रहा। हाँ, ये आ गया चार्ट, अब आ गया। मैं चार्ट ढूंढ रहा था कहाँ चला गया। अब आपको बड़े अच्छी अच्छी चीजें दो चार मैं बताना चाहूंगा। क्या है कि जैसे मार्स है किसी का, मार्स के साथ वीनस है। अब भृगुनंदी नाड़ी के अंदर हस्बैंड एंड वाइफ योगा है, यहां पर इसके अंदर थोड़ा सा मीनिंग बदल जाएंगे। ठीक है, मीनिंग बदलते चले जाएंगे। मैं इसको, इसकी बजाय मैं आपको एक ऐसा उदाहरण देता हूं जिसको आप बहुत अच्छे से समझ सकें। Mars and Rahu, Mars is the कारका फॉर सिबलिंग, चाहे वो नाड़ी है चाहे VEDIC ASTROLOGY है। अब यहां आकर पराशर नाड़ी में ये मीनिंग बदल गया कि यानी सिबलिंग, छोटा भाई तभी तरक्की करेगा जब वो घर से दूर जाएगा, क्योंकि राहु उसे जीने नहीं दे रहा। If someone is having this kind of a combination in her or his chart, तो उसे अपने घर से दूर चले जाना चाहिए, वरना राहु आगे बढ़ने नहीं देगा उसे। प्रॉब्लम क्रिएटर है ये। ये है थोड़ा सा डिफरेंस भृगुनंदी नाड़ी और पराशर नाड़ी के अंदर। आगे चलते हैं। अब आप देखिए, मून प्लस वीनस, वाइफ आते ही ट्रेवल करेगी। क्लियर है? वाइफ शादी के बाद ट्रेवल करेगी, मून और वीनस है। इस तरह से कॉम्बिनेशन बदलते जाएंगे। और ये जो मैंने पढ़ाना है इसमें दो सूत्रा से पढ़ाया जाएगा, विद दशा और दूसरा विदाउट दशा। लो जी, दोनों एंगल से पढ़ के देख लो, इवेंट सेम आएगा। मैं अभी चार्ट में भी दिखाऊंगा आपको, विद दशा विदाउट दशा प्लैनेट्स कैसे वर्क करते हैं। आप बुआ की, मामा के, मासा के, ताऊ के, चाचे के बेटे का भी इवेंट देख सकते हो अगर देखना चाहो तो। ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि नहीं देख सकते हम लोग। अब हमें सब लोगों को ये बताया जाता है कि सैटर्न एंड जुपिटर जो है वो इवेंट्स देते हैं। कोई भी इवेंट इन दोनों के बिना नहीं होता है। मैंने एक दो मिनट की वीडियो बनाई हुई है, आप यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। अब सब लोग कहते हैं ये इवेंट दे देते हैं, मैं कह रहा हूं हाँ जी बिल्कुल देते हैं भैया। ये क्या होता है, ट्रांजिट होता है आपका चेक और दशा होती है आपका बैंक। अगर दशा नहीं है तो ट्रांजिट आके चला जाएगा, यानी आपके बैंक में पैसे नहीं है, चेक बाउंस हो जाएगा। सिंपल सा मीनिंग याद रखा करें, कभी भी ये इवेंट कंडक्ट हो जाएगा या इवेंट ऑकर कर जाएगा ऐसा कुछ नहीं है भाई साहब। दशा होगी तो इवेंट होता है, ट्रांजिट आके सबके फेल होते हैं। अब जिनकी चालीस साल में शादी हो रही है तो भैया उसके भी तो आई इवेंट आया हुआ ना, ट्रांजिट बार बार आया होगा, वो फेल क्यों हुआ वो ट्रांजिट? क्योंकि दशा नहीं थी। सिंपल सी बात है। आगे चलते हैं, इस चीज को समझने का प्रयास करते हैं। अब देखिए मैं जो समझा रहा हूं, सैटर्न के ऊपर पहला ले रहे हैं हम लोग, बाकी डेप्थ इसकी मैं क्लास के अंदर कराऊंगा। वन फाइव एंड नाइन। जब भी सैटर्न वन फाइव नाइन में आएगा, लाइफ में ह्यूज चेंजेस आएंगे, बड़े वाले चेंजेस आएंगे। कैसे चेंजेस आएंगे वो मैं अभी एक सेकंड बाद बताता हूं। पहले तो ये हुआ कि चेंजेस आएंगे सॉलिड वाले। नंबर दो लेके चलते हैं जुपिटर। जुपिटर जब भी छह आठ बारह में ट्रांजिट करेगा, छह आठ बारह, तो जुपिटर की जो पावर है वो कम हो जाएगी। यानी आपके अंदर जो स्ट्रेंथ थी, जो कुछ करने की एक शक्ति थी, वो कम हो जाएगी। यानी आपकी कैपेबिलिटी को रिड्यूस कर देगा Jupiter whenever it comes in the six eight twelve bhava. Now coming up to the third one, that is Rahu. Rahu किसी भी हाउस में ट्रांजिट करे भाई साहब, इसने प्रॉब्लम ही देनी है, कोई पॉजिटिव इवेंट नहीं देना, प्रॉब्लम ही देनी है। क्लियर? अब मैं एक चार्ट लेके आपको सिखाता हूं और बताने का प्रयास करता हूं कि कैसे क्या चेंज होगा और किस तरह से क्या होगा। मान लीजिए किसी का सैटर्न लगन में आया है, ठीक है, फर्स्ट हाउस लगन में आया तो आप चेक करिए वो आदमी स्वयं को चेंज कर रहा है, पॉजिटिव वे में चेंज कर रहा है, अपने आप को बहुत चेंज ला रहा है, अपनी हैबिट्स के अंदर इतना चेंज ले आता है कि सामने वाले हैरान रह जाते हैं। और आप, आप किसी का हो तो वो कंफर्म कर सकता है अपने आप को, मेरे को व्हाट्सएप पर लिख सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो चेंज जॉब में भी आ सकते हैं, चेंज मैरिज में भी आ सकता है, इवेंट हो सकता है, या नए घर में शिफ्ट हो सकता है। फिर से रिपीट कर रहा हूं, शनि लगन में आएगा, lot of changes will see, you will see in your life. Either you could see a marriage और जॉब चेंज और shifting in a house. The most important part, आपके अपने एटीट्यूड में, आपके अपने बिहेवियर में शनि महाराज बहुत सारा चेंज लाएंगे। कभी तो आया होगा ना, चेक करके देख लीजिए किस साल में आया होगा और आपने हैबिट्स में क्या चेंज किया। ठीक है, अब आते हैं हम जुपिटर के ऊपर। जुपिटर का तो क्या है कि अगर तो वो लगन में, पंचम में, नवम में आया तो बहुत तगड़ा पॉजिटिव देगा, बहुत तगड़ा पॉजिटिव एटीट्यूड देगा, आपको हर तरीके से गेन करा करेगा, हेल्थ वेल्थ सब कुछ है। मान लीजिए कोई इंसान बीमार था और ट्रांजिट में जुपिटर उसके लगन में आया हो, ट्रांजिट का जुपिटर उसके फिफ्थ में आया हो, ट्रांजिट का जुपिटर नाइन्थ भावा में आया हो, तो वो बीमार था तो उसका सही डायग्नोस नहीं हो रहा था, तो अब डायग्नोस होगा सही, उसको एक अच्छा डॉक्टर मिलेगा, अच्छी दवाइयां मिलेगी, वो रिकवरी कर जाएगा। अगर कोई बच्चा पढ़ाई में थोड़ा कम था तो ये उसका पीरियड अच्छा जाएगा एजुकेशन का। पंचम और नवम भाव, higher education, ninth house, fifth house up to the college level like that, तो वहां उसके एजुकेशन में सुधार आएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। आगे है राहु का। राहु अगर लगन में आगे महाराज, सबसे पहले लैक ऑफ कॉन्फिडेंस क्रिएट कर देंगे। चेक कर लीजिए, जिनका मेष लगन है वो देख सकते हैं, मैंने अगर एक लिख दिया तो मेष लगन है वो, वो कर दिया, उनको तो सबसे पहले इफेक्ट करेगा ना, क्योंकि दिस इज अ कालपुरुषा kundali chart ना। वैसे कोई भी लगन हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लगन में आया है ना राहु, ठीक है, लगन में राहु है तो करेज को कम कर देगा, प्रॉब्लम देगा, थिंकिंग प्रॉब्लम देगा, ऑल ऑफ सडन वेट गिर जाएगा, मालूम नहीं पड़ेगा क्या हो गया, कई प्रॉब्लम दे देगा। ठीक है, तो राहु प्रॉब्लमेटिक क्रिएट करेगा। और केतु क्या करेगा? केतु को तो तोते की तरह आप याद रखिए, सडन, जैसे आपका एट्थ हाउस सडन होता है, मैं इसको सडन बोलता हूं, सेम सडन चेंज कर देगा, ऑल ऑफ सडन कुछ भी चेंज कर, कर सकता है। क्लियर है? ये हमारे ट्रांजिट के अंदर चीजें आएंगी। आगे चलते हैं।
अब एक चार्ट लेके चलता हूं, थोड़ा सा बाद में ट्रांसलेट एक कराता हूं। देखो हम लोग चार्ट कैसे इसका लेकर चलते हैं। देखिए किसी का चार्ट है, मैंने जब PRASHARI नाड़ी की एक हल्की सी झलक देना चाह रहा हूं आपको। जो इंटेलिजेंट होंगे वो पकड़ के मैं क्या पढ़ाना चाहूंगा, लेकिन इसके अंदर बहुत सारे सूत्रास पड़े हैं। Lagna lord sitting in the lagna is a very good point, good point है, बहुत अच्छी बात है साहब। ठीक है जी, आ गया जी, बहुत अच्छा है। पंचम भाव पे भी दृष्टि है, नवम भाव पे भी दृष्टि है जुपिटर की, वेरी गुड। मैरिड लाइफ सत्यानाश है, डिवोर्स ही होगा इस कुंडली में। कैसे पता लगा हमें? हमको मैक्सिमम पांच सेकंड चाहिए बताने के लिए। सी जुपिटर आप नाड़ी से देखिए, इस द जीव खार का, यहाँ पराशर नाड़ी में हम लगना लेकर चल रहे हैं, lagna and Jupiter from both see the seventh bhava, seventh lord sitting in the sixth bhava, court कचहरी धक्का खाना, लड़ाई झगड़ा, रोग ऋण रिपु शत्रु बोला जाता है ना फंडामेंटल VEDIC ASTROLOGY के अंदर। आप देखिए तलाक हो गया, एक सेकंड में हमें पता लग गया, कोई दिमाग नहीं लगाना हमारे को, दिमाग मेरे पास है नहीं, मैं वो पढ़ाता ही नहीं, सिंपल सी बात कहता हूं ताकि आप इजीली समझ सकें और अच्छे तरीके से आप आगे जा सकें। बात क्लियर है? आगे चलते हैं। कुंडलियां ली जाएंगी सभी की, ऐसा नहीं है कि किसी की नहीं, ताकि आप बेहतरीन तरीके से टेक्निक सीख सकें और उस टेक्निक को समझ सकें। ठीक है, अब आगे चलते हैं। एक बहुत अच्छा आप लिख करके किसी को दे सकते हैं, 25 साल में ये होगा, 37 साल में आपकी लाइफ में ये होगा, और 42 में ये होगा, कोई भी एज कह लीजिए, 51 में, ऐसे आप लिख करके दे सकते हैं। देखो मैं एक उसकी झलक भी दिखाता हूं। Suppose fourth lord sitting in the second bhava, सेकंड भावा धन का, फैमिली का, फैमिली के पापा का बिजनेस अगर हो तो फैमिली बिजनेस भी कहते हैं हम, सेकंड हाउस, ठीक है। सो पहला पॉजिटिव इवेंट आप जब दो साल के थे, अब इसमें बारह हाउस है, बारह जोड़ दो, दूसरा पॉजिटिव इवेंट फोर्टीन इयर्स में होगा, जिसका है वो चेक कर लें अपना, बारह ऐड कर दिया तो तीसरा इवेंट पॉजिटिव ये हुआ, फिर ये हुआ थर्टी एट में, फिर बारह ऐड कर देंगे, ये इवेंट पॉजिटिव होगा। क्लियर है? आप बारह ऐड कर दें, सिक्सटी टू में पॉजिटिव इवेंट, ये पॉजिटिव इवेंट होगा। आपको इसके पॉजिटिव इवेंट के सारे सिस्टम सिखा दिए जाएंगे, एक सिंपल सा बताया मैंने। आगे चलते हैं, अब मैं आपको नेगेटिव इवेंट बताता हूं। एक नेगेटिव इवेंट कैसे है, मान लीजिए किसी का sixth lord sitting in the twelfth bhava, twelfth house में सिक्स्थ लॉर्ड आ गया, क्लियर है? तो पहला नेगेटिव ईयर, नेगेटिव ईयर कौन सा होगा? बारह, क्योंकि बारहवां घर था ना। फिर दूसरा कब होगा? बारह ऐड कर दीजिए चौबीस, बारह ऐड कर दीजिए छत्तीस, बारह ऐड कर दीजिए फोर्टी एट, बारह ऐड कर दीजिए दस, पांच और एक छह, सिक्सटी, बारह ऐड कर दीजिए seventy two years. These are the negative years. इस तरह से आपको एक सिंपल सा तरीका सिखाया जाएगा, डिफरेंट मीनिंग समझाए जाएंगे क्या है क्या नहीं। क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूं कोई PRASHARI नाड़ी होती ही नहीं है, लेकिन ये मेरी एक रिसर्च है जिसको मैंने एक कोर्स के रूप में प्रस्तुत किया आप लोगों के सामने। मैंने पहले भी दो बैचेस पढ़ाए हैं, जिनको पढ़ाया उनके चार्ट लिए सभी पार्टिसिपेंट्स के और उन्हें सिखाया ताकि वो अच्छी तरह से सीख लें, ठीक है। तो आप भी ज्वाइन करते हैं तो सबके चार्ट लिए जाएंगे। अगर समय निकला तो अपने बच्चे का भी पूछ लेना, मेरे को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, पड़ोसी का भी चाहे पूछ लीजिएगा। अब जुपिटर जो है ट्रांजिट पे हम फिर आ रहे हैं। जुपिटर हमें क्या बताता है? प्रेजेंट एक्सपीरियंस, ये हमें प्रेजेंट एक्सपीरियंस। और सैटर्न हमें बताता है पास्ट इवेंट को कैसे डील करना है। सैटर्न क्या बताता है हमें? पास्ट का जो कुछ था, क्योंकि कर्म कारक है ना, कार्मिक प्लेनेट है ना, तो कैसे डील करना है वो हमें बताएगा। बात क्लियर है? आगे चलते हैं और इस चीज को बढ़िया से समझने का प्रयास करते हैं।
राहु के ऊपर आते हैं अब। राहु क्या बताता है? हमारे पास्ट सिन को बताता है, हमारे पाप क्या थे। राहु प्रॉब्लमेटिक है, जहां आएगा वो प्रॉब्लम देगा। आपके उस भाव से संबंधित जो पाप थे वो भुगत नहीं। अभी राहु कहाँ है? तुला राशि में। तुला राशि क्या है? बैलेंसिंग वाली राशि है, मैरिज की राशि है, धन की राशि है। तो उससे संबंधित अगर आपने पूर्व में कोई सिन किया है, you have to bear it. Simple. Rahu means this. इन चीजों को समझना है। आगे चलते हैं, इसको मिटा देता हूं, केतु पर आते हैं। ये आपको रिजेक्शन सिखाएगा, अलग हो जाना। कई लोग देखिए केतु की, देखो केतु धर्म का ग्रह है, झंडे का ग्रह है, और आप देखेंगे रिजेक्शंस मैंने वर्ड लिखा है। कुछ लोग केतु की दशा, अंतरदशा या केतु के ट्रांजिट में पूजा से हट जाते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं, नहीं यार अब नहीं मन कर रहा। केतु इस टाइप का भी रिजेक्शंस देता है। इस चीज को हमें समझना है। और ये डिप्रेशन भी देता है, तभी तो रिजेक्शन आएगा ना डिप्रेशन से। तो इन चीजों के अंदर जो है हमारे को बारीकी से समझना है। वैसे केतु जो है स्पिरिचुअल का ग्रह है, जब भी जुपिटर के ट्राइन में केतु आएगा, देखो मैं नाड़ी भी बीच में पढ़ा देता हूं, मूड होता है तो स्पिरिचुअलिटी दे देता, but sometime it gives a negative things to be happened in life, अलग से कर देता है, रिजेक्शंस दे देता है। क्लियर है? जब भी एक और बड़ा अच्छा सूत्र दे रहा हूं, लगाकर देखना, केतु जब भी ट्रांजिट में, जबकि ये शुद्ध प्योर VEDIC ASTROLOGY है, जब भी आ, मेरा रिदम होता है क्लास में, मैं रिदम में कुछ का कुछ पढ़ा देता हूं, मेरे पास तो पॉइंट्स होते हैं, पढ़ाता मैं अपने तरीके से, जो मुझे माइंड से ये लगे कि आपको कितना अच्छा मैं दे सकता हूं। जब भी केतु किसी प्लेनेट के साथ जुड़ता है, उस प्लेनेट के कारक तत्व के बखिए उधेड़ देता है। सिंपल सा थ्योरी याद रखना, कोई दिमाग नहीं लगाना, ऐसे होगा जी, वहां जाएगा जी, अरे मेरे को, मेरे पास इतना दिमाग ही नहीं है। उस कारक तत्व को रोक देगा। वीनस के कारक तत्व क्या है? अब ये देखो, फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, एक और सात नंबर तुला राशि है, तुला राशि में केतु बैठा है, तो इसके जो वीनस है, मान लीजिए किसी का वीनस बैठा है, तो वीनस के सारे कारक तत्व को रोक देगा, एक डैम की तरह आगे खड़ा हो जाएगा और साथ में उन कारक तत्वों को उधेड़ देगा बिल्कुल बुरी तरह से, इतना परेशान करेगा।
If someone in a love affair gives an a breakup, if someone is married, creates a dispute in the marriage. Simple सी बात है। <coughs> अब आपको एक बहुत अच्छी चीज सिखाता हूं, इसके अंदर बड़ा डिफरेंट थ्योरी है। वैसे सबसे अच्छी बात मैं बताता हूं, मैं हर क्लास में नाम लेता हूं। मेरे को अभी तक अपने दो साल के एक्सपीरियंस में दो ही स्टूडेंट मिले हैं जिन्होंने अच्छे अच्छे एस्ट्रोलॉजर के बकिए उधेड़ दिए। एक नितिन छतवार हैं जो अहमदाबाद से हैं, गुजरात से। दूसरे एपी कुमार जी हैं, he is from Bangalore, being a software engineer. मजा आ जाता मेरे को जब वो भेजते हैं, सर हमने ये किया, आज ये इवेंट हुआ, आज हमने इसका देखा, आज हमने उसका देखा। मेरे को बड़ी खुशी मिलती है कि उन्होंने दिल से सीखा। बथेरे लोग प्रॉब्लम ही सॉल्व करते रहते हैं, इसलिए एस्ट्रोलॉजी नहीं आती। सन है यहाँ पर, जुपिटर यहाँ है और केतु यहाँ है, राइट, वीनस यहाँ है, मरकरी यहाँ है, मून यहाँ है और राहु यहाँ है, सैटर्न महाराज यहाँ है। सिंपल सी बात। अब आप बड़े ध्यान से देखिए, this is a D one chart, tenth lord sitting in the eleventh bhava. Very good यार, ये तो बहुत अच्छी बात है। कर्म का स्वामी, कैरियर का स्वामी sitting in the house of gain. तो इसका मतलब जब भी कोई कहेगा कि जुपिटर की दशा आएगी तो इसको गेन होगा। मैं जब ये PRASHARI नाड़ी या VEDIC NADI जब पढ़ाऊंगा तो ये बकी उधेड़ देगा, इससे दो रोटी नहीं कमा पाएगा आदमी जुपिटर की दशा आएगी तो। हिंट दे रहा हूं, आप दिमाग लगाइए क्या हो सकता है, कितना जबरदस्त चार्ट दिख रहा है, लेकिन उसको कैरियर में सफलता नहीं मिलेगी। सिंपल सी बात ये है। आगे चलते हैं। देखिए एक और बात याद रखिए, ट्रांजिट के जो प्लेनेट होते हैं ना, जब तक वो किसी नेटल ग्रह को ना देखें, नेटल प्लेनेट को, तब तक इवेंट नहीं होता। अब देखिए कैसे, जुपिटर है, वीनस यहां है, वीनस यहां है, यानी ये ट्रांजिट का है जुपिटर, इसने वीनस को देखा तो इवेंट होगा, इसने वीनस को देखा है तो इवेंट होगा वीनस से रिलेटेड।
सिंपल सी बात है। नाड़ी सूत्र के अंदर तो कहते हैं शादी होगी, पर मैं जो है थोड़ा डीप जाता हूं, इसके साथ मैं वैदिक जोड़ देता हूं। दशा है, है तो होगी, ट्रांजिट तो सभी का आता रहता है। आगे चलते हैं। मान लीजिए किसी का केतु लगन में आ गया, क्या होगा? लगन में केतु किसी का तो होगा, आपके अभी चेक करिए। ऑल ऑफ सडन बिजनेस में चेंज आ जाएगा। All of sudden, all of sudden आपके एटीट्यूड में कुछ अजीब सा चेंज आ जाएगा। केतु ना दो टाइप की चीजें होती हैं, कोशिश करना। कुछ लोग ऑल ऑफ सडन मूछ रख लेंगे या कुछ लोग ऑल ऑफ सडन मूछ साफ कर देंगे। कुछ लोग पहले दाढ़ी रखते थे तो दाढ़ी हटा लेंगे, या दाढ़ी नहीं रखते थे तो दाढ़ी रख लेंगे। They will have a beard. Ketu all of sudden twist कर देगा। अगर केतु सेकंड हाउस में अगर आया है तो आपका फूड हैबिट्स में सबसे पहले चेंज लाएगा, फूड हैबिट्स में। सिंपल सी बात है, इसमें ज्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी है। अब मैं लास्ट पॉइंट पर आ रहा हूं। पहला ये है, ये कोर्स स्टार्ट होगा मंडे से स्टार्ट होगा टू फ्राइडे, टेन डेज की क्लासेस हैं, टू वीक्स का कोर्स है। दो हफ्ते लगेंगे इसमें मेरे को समझाने में, क्योंकि मुझे आपको राशि के मीनिंग समझाने हैं। राशि के आधारभूत है। अब ये हमने कुंडली बनाई, ये भाव है, इसमें ये क्या है, ये भाव है। जैसे ही मैंने तीन नंबर लिखा तो ये राशि आई, इस भाव में मिथुन राशि है, जेमिनी है। What we say, the meaning has been changed out. The Gemini sign comes in the Lagna. अभी मैं रिसर्च कर रहा हूं, I am on the way of drafting, maybe अगर भगवान ने चाहा तो मैं आपको सिखाऊंगा कि ये जेमिनी ही मेरा लगन क्यों बना। That is called pending karma, Rahu, Ketu and your curse. So I am drafting on it on my research. If God has given me the power, I'll give you. कि ये क्यों बना मेरा इस जन्म में जेमिनी और लगन क्यों नहीं बना, ये भी है। वो उधर अभी मेरी ड्राफ्टिंग चल रही है, रिसर्च चल रही है, बहुत टफ काम है, मेरा बैंड बजा हुआ उसमें। तो ये जेमिनी है, तो राशियां आपको सिखाई जाएंगी, इसके मीनिंग सिखाए जाएंगे, प्लैनेट्स के मीनिंग सिखाए जाएंगे। नंबर दो, आपका जो कोर्स है इसका जो फी है वो है five triple three, ten days का कोर्स का। और ये जो है स्टार्टिंग इसका टाइम रहेगा seven to eight P M daily basis पर रहेगा।
और फोर जो है ये बेसिकली स्टार्ट होगा twenty two five twenty three, बाईस तारीख है कल, कल से स्टार्ट होगा। लाइफ टाइम रिकॉर्डिंग मिलेगी क्लास की, लाइफ टाइम रिकॉर्डिंग क्लास की रहेगी और वो यूट्यूब की फॉर्म में मिलेगी, यूट्यूब फॉर्म में, ताकि आप आराम से दस बार ही देख सकें, बड़ा कर सकें, छोटा कर सकें, कुछ विजिबल नहीं हो रहा। और सबसे अच्छी बात मैं बता रहा हूं, इसमें नंबर फाइव जो मिलेगा वो बुकलेट मिलेगी आपको, बुकलेट मिलेगी। आप बुक अपने पास रखिए, किसी को दिखाने की जरूरत नहीं है। ये मेरी खुद की रिसर्च और मेहनत है। तो आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप आइए, मोस्ट वेलकम, मैं आपको बेहतरीन दूंगा। फिर से रिपीट कर रहा हूं, सभी के चार्ट लेके एनालाइज होगा, ऐसा नहीं है मान लीजिए चार लोग ने भी ज्वाइन किया तो चार लोगों का चार्ट आराम से लिया जाएगा और चार लो, लोगों के भी एनालाइज को आप सीख पाए अच्छे तरीके से, बारीकी से। एक ने ए के बारे में बाकी बी सी डी ने जाना, तो बी के बारे में ए बी सी डी ने जाना, तो इस तरह से आप बारीकी से सीख पाएंगे। ठीक है, have a good day, good night to all of you for joining this webinar. Thanks a lot.